Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएंगे आंवले का मुरब्बा, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। और मैं इसे आपको दो तरीके से बनाना बताऊंगी, जिससे कि आपकी मेहनत, टाइम और गैस तीनों चीज़ें बचेंगी। तो आप भी बहुत ही आसान तरीके से इसे बना सकते हो। मैं इसे दो तरीके से बनाना बताऊंगी और साथ ही साथ मैं आपको इसे स्टोर करना भी बताऊंगी, ताकि आप इसे साल भर या छः महीने के लिए कैसे स्टोर कर सकते हैं। जो है कि मुरब्बा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और आप इसे दस पंद्रह दिन के लिए बना रहे हो तो भी वो भी तरीका मैं आपको बताऊंगी। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। मैं आपको बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी। मैं अपनी वीडियो में किसी भी वीडियो हमारी उठाकर आप देख सकते हैं, किसी भी वीडियो मैंने फालतू की बकवास कहीं भी नहीं किया हुआ है। आपका जो है कीमती टाइम उसे बिल्कुल भी हमने ख़राब नहीं किया है। फटाफट से मैं आपको रेसिपी बताती हूँ ताकि आपका टाइम ही बचे। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें मार्केट से जब भी आंवला लाना है उसे अच्छे से धुल लेना है। इस तरह से दो तीन बार इसे पानी से धुल लेना है और इसके बाद इसे रात भर के लिए पानी में छोड़ देना है। सिंपल सादे पानी से, इसमें कुछ भी नहीं डालना है। यहाँ पर हमने इसे रात भर के लिए छोड़ दिया था। रात भर छोड़ने के बाद कुछ आंवले जो है कि जैसे कि ख़राब रहते हैं या फिर उसमें चोट लगी रहती है, तो वो जो है कि इस तरह से आपको दिखने लगेंगे। तो आप इसे हटा दीजिए। जो आंवला फ्रेश हो, सही दिखे, उसी से हमें बनाना है। और सबसे ज़रूरी बात, आंवला हमेशा तोड़ कर लेना है। जो पेड़ से नीचे गिर जाते हैं उसे नहीं लेना है, नहीं तो हमारा मुरब्बा जो है वो ख़राब हो जाएगा, वो ज़्यादा दिन तक बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और इस तरह से जो डंठल होगा उसे हमें तोड़कर हटा देना है। और अब हम इसका पानी सुखा लेंगे, चाहे आप कपड़े से पोंछ लें या फिर एक दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। यहाँ पर हमने आंवले का पानी जो है अच्छे से सुखा लिया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। इसी तरह से आपको भी आंवला को अच्छे से सुखा लेना है। इसके बाद हम एक आंवला लेंगे और इस तरह का कोई चम्मच ले लेंगे, ये देखिए, और इसे हमें पिक करना है। इसे जो है कि पिक करते टाइम आपको ध्यान देना है कि पूरा अंदर बीच तक जो है चम्मच जाना चाहिए। ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा जूस निकलता है इसे पिक करते टाइम आंवले से। तो आपको यहाँ पर जो है कि चाहे तो ग्लव्स पहन सकते हैं, क्योंकि इस तरह से जो जूस निकलता है आंवले का, इससे हाथ जो है ख़राब हो जाता है। अभी नहीं लगेगा आपको कि हाथ ख़राब है पिक करते टाइम, बाद में आपको लगेगा, एक दिन बाद जो है बिल्कुल हाथ ख़राब हो जाता है, देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर ग्लव्स पहन सकते हैं। ये देखिए, और इसे चारों साइड से पिक करना है, ज़रा सा भी कहीं सा भी आंवला जो है छूटना नहीं चाहिए। ये देखिए हमने इसे बहुत ही अच्छी तरह से पिक कर लिया है, कहीं भी छूटा नहीं है। ये देखिए चारों तरफ से मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से आप देख सकते हैं।
और फिर से दूसरा आंवला लेंगे और उसे भी सेम तरीके से हमें पिक करना है, मतलब कहीं भी हमें छोड़ना नहीं है। और चम्मच जो है पूरा बीच तक जाना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है ताकि चाशनी जो है अंदर तक इसमें जाए। ये देखिए, इसी तरह से सारे आंवले को हमें पिक कर लेना है। यहाँ पर हमने सारे आंवले को पिक करके ले लिया है। ये देखिए, चारों साइड्स में दिखा रही हूँ। सारा आंवला यहाँ पर तैयार हो गया है मुरब्बा बनाने के लिए। और यहाँ पर जो आंवले ख़राब है उसे हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है, उसे हटा देना है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसे हम गैस पर चढ़ाएंगे। तो सबसे पहले हम गैस पर पानी रख देंगे गर्म होने के लिए। ये देखिए, इस तरह से ढक करके हाई फ्लेम पर रख देना है ताकि जल्दी से इसमें उबाल आ जाए। ये देखिए, इसमें जो है थोड़ा थोड़ा उबाल आना शुरू हो रहा है तो हम इसमें आंवले डाल देंगे। ये देखिए, इस तरह से इसमें आंवले डाल देना है। तो सारे आंवले यहाँ पर इसमें डाल देना है। और इसके बाद हमें वेट करना है उबाल आने का। जब तक इसमें उबाल आए तब तक हमें वेट करना है। ये देखिए, यहाँ पर उबाल आ गया है। तो हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हमें इसे ढक देना है। ये देखिए, गैस का फ्लेम हमने लो कर दिया। अब इसे डेढ़ से दो मिनट तक ऐसे ही ढका रहने देंगे। दो मिनट ही हमें इसे ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट ही कुक करना है, इससे ज़्यादा नहीं। ये देखिए, दो मिनट हमने इसे पका लिया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। इस बात को आपका ध्यान रखना है, इसे ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो मुरब्बा बनाते टाइम आंवला जो है टूट सकता है। पाँच मिनट तक हमें इसे ऐसे ही रहने देना है। पाँच मिनट बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे और इसे पानी से बाहर निकाल लेंगे। इस तरह से हमने आंवले को पानी से बाहर निकाल लिया है। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जैसा कि हमने बताया है कि आपको दो तरीके से यहाँ पर बना सकते हैं और इसे ज़्यादा दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका ये है कि आप जिस बर्तन में इसे बना रहे हो उस बर्तन में आंवले को डाल दीजिए, जिस भी बर्तन में बनाना है। अगर आपको ज़्यादा दिन तक स्टोर करना है तो आप इस तरह से स्टील का बर्तन ले लीजिए और कम दिन तक स्टोर करना है तो आप किसी भी बर्तन में बना सकते हो इसे। और ज़्यादा दिन के लिए आपको आंवले से चीनी ज़्यादा लेना है और कम दिन के लिए आपको जितना आंवला लिया है उतना ही चीनी लेना है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा दिन स्टोर करेंगे तो हमको चीनी इसमें ज़्यादा चाहिए और ताकि जो है कि चाशनी थोड़ी सी ज़्यादा बने और मुरब्बा चाशनी में डूबा रहे, जिससे वो ज़्यादा दिन तक चलेगा। और अगर आप इसे चाहें तो यहाँ पर इसे ऐसे ही डायरेक्ट गैस पर चढ़ाकर बना सकते हैं। गैस का फ्लेम लो रखना है। धीरे धीरे आप इसे चीनी को मेल्ट करेंगे। मैं इसे इस तरह से ढककर छोड़ दूंगी रात भर के लिए, या फिर आप सुबह में छोड़ दें, फिर शाम को बनाएं, चीनी अपने आप ही मेल्ट हो जाएगी।
ये देखिए, यहाँ पर हमने इसे रात भर के लिए छोड़ दिया था। सुबह जो है चीनी अपने आप ही मेल्ट हो गई है। तो अब हम इसे फटाफट से बना लेंगे। इससे जो है कि हमारा गैस भी बचेगा और टाइम भी बचेगा और हमें मेहनत भी कम लगेगी। गैस का फ्लेम हमने हाई रखा हुआ है। हाई फ्लेम पर इसे हम उबाल आने देंगे। एक बार इसे हल्का सा चलाएंगे ताकि इसमें जो चीनी ऊपर अभी मेल्ट नहीं हुई है वो भी अच्छे से मिल जाए। अगर यहाँ पर हम तुरंत ही चीनी डालकर तुरंत ही गैस पर चढ़ा देते हैं तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना होता और हमें इसमें पानी भी डालना पड़ता, तो हमें पानी भी जो है कि सुखाना पड़ता और जो है कि बिल्कुल गैस का फ्लेम लो रख के धीरे धीरे चीनी को मेल्ट करना पड़ता ताकि चीनी जो है नीचे से जले नहीं, इस बात का भी ध्यान रखना पड़ता। अब यहाँ पर आपको बिल्कुल भी टेंशन करने की बात नहीं है, बिल्कुल गैस का फ्लेम हाई करके आप इसे फटाफट से पका लीजिए। इस तरह से बीच बीच में आपको चलाते रहना है ताकि आंवला के चारों साइड जो है अच्छे से चाशनी इसमें आ जाए। तो अब आप यहाँ पर गैस का फ्लेम हाई करके बिना टेंशन के आप इसे फटाफट से बना सकते हो। और गैस का फ्लेम हाई रहेगा तो बहुत ही जल्द इसमें उबाल आ जाता है और फटाफट से चाशनी जो है बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी और मुरब्बा जो है कि बहुत ही जल्द बन जाएगा। और इसे इसी तरह से बीच बीच में चलाते रहना है और आपको तब तक पकाना है जब तक कि चाशनी गाढ़ी ना हो जाए। आप इसे चेक कर सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, इसकी जो लास्ट ड्रॉप है वो बिल्कुल देखिए कितना लेट में गिर रही है और उसमें जो है कि तार बन रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। या फिर आप चाहें तो इसे दूसरे तरीके से भी चेक कर सकते हैं। इस तरह से थोड़ी सी चाशनी लेना है और ये देखिए एक तार की चाशनी इसमें आ रही है। तो बस यहाँ पर हमारा मुरब्बा बिल्कुल तैयार है। यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। बाकी की चीज़ें हम इसे गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद इसमें डालेंगे। ये देखिए गैस का फ्लेम हमने ऑफ कर दिया है। अब इसमें हम इलायची लेंगे। इस तरह से छः से सात इलायची ले लीजिए या फिर इलायची का पाउडर ले लीजिए। इलायची को हमने कूट लिया है, अब इसमें डाल देंगे। ये देखिए, और इसके बाद हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। और इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे काला नमक। अगर आप व्रत में इसे खाना चाहते हैं तो इसमें काला नमक जो है स्किप कर सकते हो। और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। यहाँ पर हमने जितना आंवला लिया था उतना ही चीनी लिया था, इसलिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चाशनी जो है आंवले से कम है। अगर आपने आंवला जितना है उससे जो है कि चीनी बढ़ा कर लेते तो चाशनी में आंवला जो है कि डूबा रहता। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। मैं इसे एक से दो महीने आराम से खा सकती हूँ किसी भी बर्तन में स्टोर करके।
मतलब प्लास्टिक के बर्तन में भी आप इसे स्टोर कर सकते हैं। अगर आप इसे जल्दी ख़त्म करना चाहते हैं या फिर कम टाइम के लिए बनाए हैं तो। और अगर आप इसे ज़्यादा दिन तक रखना चाहते हैं, छः महीने साल भर के लिए, तो आप इसे कांच के जार में स्टोर करिए। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, बिल्कुल ऐसा ही रहेगा, टेस्ट में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर आंवले का मुरब्बा बनाकर तैयार कर सकते हो। मैंने आपको दो तरीके से बनाना बताया हुआ है और हमने आपको स्टोर करना भी बताया है। और अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
और कहीं भी आपको डाउट लगे तो आप वीडियो को दोबारा से देख सकते हैं या फिर हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।